बीज़ वेल्कम बेक टू माई चैनल मेरा नाम ग्रीप्ति वारी है और आज मैं आप लोगो बताउंगी बैस्ट टुरियर सिर्म दियावाइभी बताउंगी और बैस्ट एर श्रेम आप मार्केट के कौन सा पर्चेस कर सकते हों भी बताउंगी ज्योंकि आपके बालों को बना देंगे तो क्या है वो आज मैं आपको बताने वाली हूं तो पुरा वीडियो एंट टर्फ जर्म देख लिए और आपको बेस्ट वी मिलेगा अभी आपको मेरा बाल भी इख लागा जाएंगी तो मैंने वही वाला सीर्म अप्लाई के मैंने बालों में कंगी नहीं किय बिल्कुल भी नहाने के बाद से ऐसे हैं मेरे बाल तो अब यह वाला हेर से रमीच कर सकते हो अपने बालों को सॉख साइनी और स्मूथ बना सकते हो तो कौन ता हेर सीर्म है देख लीडियो आपको समयज में आ जाएगा और ट्राय भी कर सकते हो ज्यादा कोश्क्ली भी नह तो मेरे यह सुदशी सही है जैसे कि आप चानते कि कोविड-19 कोलना वाला चल रहा है तो उसके लिए पहले से पहले से जान है तो जान है तो जान है से लिए मिल्यों स्टाइट कर लेते हैं अरी क्या हुआ तेल को ऐसे मूंक्यू बना दी है सडू सा बाल ख़ाब होगे कितनी बार तेल को समझाया कि दियावाई हेर सिर्म यूज कर या फिर कोई अच्छा सा ब्रैंड का हेर सिर्म ले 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 उससे बाल को बहुत ज़्यादा साइनिंग होते हैं यह ले पकड़ यह लॉरेल परिस का है अप्लाइक करें इसके एक से दो ड्रॉप तुझे लेने और अपने बालों पर अप्लाइक करना हां यह 200 रुपर का है बजट फैनल भी है काफी अच्छा है और बहुत अच्छा ब्रैंड है लॉरेल खा अर यह तो अगर शिंगल यूज करती है तो एक म पागाव इसका रखकन बहुत इजली खुल जाता है इस तरीके से हां इसकी पैकेजिंग भी बहुत अच्छी है एक सी दो ड्रॉप लेनी है और तुझे हाथों पर अच्छी से दप करना है यह तो यह एक से दो ड्रॉप ही है अच्छे से दप कर लैंथ में नहीं सौरी करना है गुलाब जल और अलवेरा जल को मिक्स करके रख लो और हैर शिरम की जगा पर यूज करो उससे भी बाल ऐसे ही शौफ्ट और शाइनिंग हो जाएंगे अलवेरा जल एंड गुलाब जल उन्हों को अच्छे से ब्राबर कुएंटिटी में यूज कर लो मिक्स कर लो पूरे बालों में अप्लाई करो इसे भी बाल ऐसी सॉफ्ट साइनिंग और स्मूध हो जाएंगे तो जो मार्केट से नहीं लेना चाथा वो डिया भाई भी अप्लाई कर लेगा अच्छे से लगाने पास देख सकते हैं कितना प्यारा सा सॉफ्ट सा भहिया दिख रहा अब तो कैसे लगा आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बता देना जली से बसकर बसकर आप और वी लोगों को अप्लाई करने दे हां हां पांच से शे ड्रॉप जिसके बहुत ज़्यादा लंबे बाल है उसकी लिए है तो बहुत ही मस्ट सॉफ्ट स्मूद और शैनिंग हैर के लिए आप इसको यूज कर सकते हो तो जैसे यह खुश हो रही है वैसे आप भी खुश हो जाओ जली से अप्लाई करो या तो डियावाई बनाओ जली जली गुलाब जल लो एलवेर जल लो दोनों को मिक्स करो और ब क्यामेंट बॉक में बताना जलू कि आपको कॉन सा बेस्ट लगा डियावाई या फिन यह लाई पैरिस वाल लाई पैरिस वाल तो बैस्ट रहे गई दियावाई भी बहुत बश्ट है तो यहां पर मेरा थोड़ा सा है अप्ले का वीडियो देख लो आपलो तो बहुत सारी अप्रील ब स्पाइट रहे पामाई तो बश्ट बातर थो देख प्राई कान जाए अप्रीवाऊ जाह पहला है ईख जिसे वाल भीडियो अप्ले बातर प्राई करें ना ब्रेख ने चार्वित लो लुए करें लें लिए नहीं ना से बातर चाल प्लेघ कर पामाई ने झाल झाल जलीः यूच को कि बताना जरू कमेंट बोक्स में कि सच में अच्छा है और अपने दोस्तों को जिसके भी बाल इस तरी किसे आपार ही जान रहते हैं उनको यह वीडियो सेयाद जरू कर देना और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को इक लाइक भी कर देना और ज्याद कि मुझे तो बहुत अच्छा फील हो रहा है यह हैर सिर्म करके आप यूज करो बताओ क्या लगा आप लोग को और जिसको डियावाई यूज करना है गुलाब जल और अहले मेरा जल को लिट करके अपलाई कर लेना अच्छा है तो आप लोग को मेरे मेरे बाल कापी अच्छे लगे होंगे और यह बार है अच्छा है तो आप इसको अपलाई कर सकते लौयर वैरिश का है यह स्मूद इंस्ट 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 स्मूथनिंग सीरम बहुत ही अच्छा है आप अरगन ओयल से बनावाई थाई से रुपे इसका रेट है तो आप यह उसको यूज करते अपना ध्यान रखें और मुझे भी अखी सपोर्ट करते हैं ताके और भी अच्छी वीडियो जो भी हो में पास आपनों के वीडियो बनाएकर लेकर आपा हूं अविबड़ी करते हैं ताके वी अच्छी करते हैं